नमस्कार दोस्तों एक बार फिट से आप सभी का स्वागत इन्वेस्टमेंट का फंडा चैनल में दोस्तों आज बात करूँगा यहाँ पर दो आईपियो के रिगार्डिंग यानि की एक आईपियो तो ओल लेडी क्लोज हो चुगा है जो की 18 अगस्त को तो उसका दिखेंग अभी ग्रे मार्केट प्रिमियम का चल रहा है और उसकी अलोटमेंट और लिस्टिंग का क्या स्टेटस है ठीक है तो उसके बारे में बात करेंगे दूसरा एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग आईपियो मार्केट में आने वाला है नेक्स्ट वीक उसके DRHP से कुछ मैंने डे जो चुका 18 आगस्त को इसका जो सब्सक्रिप्सन आया था मैं आपको लास्ट डे पर एक बार फिर अपडेट कर देता हूं डे वाइस यह दि बात करते हैं डे वन की यानिकी 12 आगस्त को तो वहां पर टोटल सब्सक्रिप्सन आया था 0.37 टाइम्स यानिकी आदे से भी कम आदा गुणा भी फिल नहीं होगा था ठीक है और डे 2 की बात करें तो 0.92 टाइम्स इसका सब्सक्रिप्सन आया था नीकी यानिके दो गुना से ज़ा हो गया था 200 से ज़ादा ठीक है और डे 4 यानिके लास्ट डे इसमें बहुत भांकर अपت समस्रिप्सन आया था जो की तो overall SIRMA SGS Technologies का जो IPO था वो 32.11 टाइम से जो है सब्सक्राइब हुआ था यानि कि 32 गुना से भी ज़्यादा सब्सक्रिप्सन इसमें आया था इसी को देखते हुए जो इसका grey market premium था ना वो पहले 2-3 दिन तो 20-25 रुपए 30 रुपए पड़ था लेकिन अब इसका grey market premium है जिस दिन से इसका IPO का bidding close हुई है और इसका subscription बढ़ा है तबसे बढ़ रहा है और आज की data में यदि latest में आपको इसका grey market premium बताओ तो यह चल रहा है 60 रुपीज यानि कि 60 रुपए 30 share के हिसाप से इसका grey market premium चल रहा है जो की लबब 25% है तो 25% का grey market premium minimum य जो भी जिनको अलोट्मेंट मिलेगा सिर्माइस जिस आईपियो उनको मिल जाएगा यानि कि सीधा सीधा यह बात करें आपने एक लोट के लिए लगाई है तो उसमें 68 shares है और 60 रुपए का मैं यहां पर मानता हूं यह ग्रे मार्केट premium तो लगभग आपको 4000 रुपए का benefit तो आराम से इस पर लिस्टिंग डे पर होने वाली उम्मीद है हो सकता है और भी हो जाए 60 रुपए का सो भी जा सकता है और 70 रसी भी जा सकता है थोड़ा बहुत 10-20 रुपर कम भी आ सकता है तो डिपैंट करता है कि market condition जब तक इसका IPO लिस्ट होगा उस समय कैसी रहती है त देखते हैं इसका जो अलोट्मेंट होगा वो 23 अगस्ट को हो या निकि आज 20 अगस्ट है तो अभी दो दन के बाद तीसरे दन इसका जो है अलोट्मेंट होगा जिसको को अलोटमेंट नहीं मिला उनका रिफरंड जो है तो सेम डे आया था या फिर नेक्स डे जो है नहीं कि चोबीस अगस्त को आ जाएगा और आपके डीमेट अकाउंट में पच्छीस अगस्त को सिर्मा SGS Technology के आईप्यो के बारे में ठीक है अब चलते ही हम दूसरे आईप्यो के बारे में जो की अभी नेक्स्ट वीक आपको ओपन होते हुए दिख़ाई देगा तो यहां पर पहले थोले ही कंपनी की detail में आपको बता देता हूँ company का नाम है dream fox dream fox सायद कुछ लोगों ने सुना होगा यह company airports पर technology यानि की IT supports provide करा देती है अगर specifically बात करें तो यह launches जो होते हैं जो भी airports पर launches होते हैं वहाँ पर buffet system होता है restaurant होते हैं यानि की मालनीजिए उन में जो access होता है वहाँ पर कई तरह के cards के द्वारा access होता है तो उन card से जो card providers होते हैं उनसे इस company का बहुत मतलब close association है तो वहाँ पर यह support provide करते हैं customer support provide करते हैं और overall airports पर IT support provide करते हैं और aggregation में जो airports के साथ ही business करते हैं तो इनका business revenue वहाँ से आता है जैसे जैसे आने वाले टाइम में airports का जो संक्या बढ़े इनके business के revenue के बढ़ने की उम्मीद है तो यह तो ओक है इनका छोटा सा business के model के बारे में मैंने आपको बता दिया ठीक है यदि आप पढ़ना जाते हैं तो इसके डियारेच भी कियाने की रैड हेरिंग प्रोस्पेक्स्टर जो होता है उसका लिंक में description में डाल दूँगा 300 से उपर के page की जो है लिस्ट है वो उसको पढ़ना संद नहीं है लेकिन वहां से डियारेच भी होता क्या है किसी भी कंपनी का पूरा कच्छा चिठ्था उसके अंदर कंपनी की A to Z information होती है उसके management के बारे में उसके business के बारे में लास्ट है उसका business model क्या है आने वाले future में उनकी क्या planning है तो सारी चीज़ें कंपनी को सेवी के सामने प्रिजेंट करनी पड़ती है जो भी approval लेने से पहले IPO के approval लेने से पहले इसको देखने का बाद ही जो से भी अप्रूब करता है कि यदि कुछ कमी होती है तो उसको update भी कई वर किया जता है अभी तक यदि बात करते हैं तो इसका IPO का price band तो नहीं आया है लेकिन सबसे पहले बात करते हैं कि पिछले तीन सालों में तीन financial year में इसका बिंजिस कैसा रहा है यदि बात करते हैं 2020 की तो इसमें assets जो थी इसकी वो थी 137 क्रोल की यानि की 137 क्रोल की जो की 2021 में घटी है 122 क्रोल की और 2022 में दोबारा से गेन हुआ है यहाँ पर 168.68 क्रोल की ठीक है तो 20 21 और जी 22 यानि की 20 में 137 क् और 22 में इसकी assets बढ़के होगे 168 क्रोल यानि की 21 वाला जो period निकला है वो due to the covid यह जो भी factor रहे हों वहाँ पर आपको पता है काफी चीज़े बं थी close थी तो उनका revenue भी कहां से आता next है revenue की यहीं बात करते हैं तो revenue उनका 2020 में था 366.89 क्रोल का 2021 में घटकर हो गया 108.11 क्रोल का अगेन 2022 में बढ़ा है 283.99 क्रोल का लेकिन 2020 में सबसे जादा था जो 3 साल का data इसमें दिया हुआ है तो 2020 में 366 क्रोल का था 2021 में 108 क्रोल रह गया और 2022 में 283 क्रोल का है यदि बात करते है PAT की यानि कि profit after tax तो 2020 में जो profit था इनका वो था 31.98 क्रोल का और 2020 में इनका profit था 31.98 क्रोल का और 2021 में था माइनस 1.45 क्रोल यानि कि लगबग डियर्ड क्रोल का negative से इनको loss था डियर्ड क्रोल का 2021 के financial year में ठीक है दोबारा 2022 में इनको 16.25 क्रोल यानि कि लगबग साबा 16 क्रोल का profit इनको PAT निकल कर आया है 2022 में अब बात करते है net worth की तो net worth इनकी 2020 में 75.51 क्रोल की और 2021 में 74.30 क्रोल की और 2022 में 82.60 क्रोल की तो यहां पर जो financial इसके देख रहे है अभी तक तो कोई इतने strong financials दिखाई नहीं दे रहे है लेकिन ठीक है क्योंकि 2021 का जो period रहा है न वो थोड़ा सा डिस्टरब रहा सारी इस तरह कंपनी के लिए और आपको पता है सबसे ज़्यादा जो restrictions लगी थी वो air travel पर लगी थी क्योंकि यह across the countries बहुता है सब्सक्राइब रहे है तो यह कंपनी के पास इसमें से कोई पैसा नहीं जाने वाला यानि की कंपनी को अपने बिज्जिस expansion में कोई पैसा नहीं मिलेगा प्रिमोटर से अपना पैसा लेकर अलग हो रहा है ठीक है वो अपना पैसा लेकर अपने पर्सनल यूज में जहां भी लगाना है उनको वो लगाएंगे ठीक है तो यहां पर जो प्रिमोटर से इसके पीटर कल्लक मुकेश यादा बहुत दिने फोक्स लिमिटेट के ठीक है तो यहां पर जो अपनी यह हिस्सेदारी बेच रहे हैं ओफर फोर सेल है वो 33 परसेंट जो इस टेक जो है वो सेल कर रहे हैं जो की बैठता है एक करोड़ बहात्तर लाग बैयाली से जार तीन सो अर्शट करोड़ सेयर्स का दो रुपए की फे सेंट तो यह हो गई बात इसकी आप देख लेते हैं कुछ जरूरी डेट्स कौन-कौन सी डेट्स जरूरी है जैसे कि मैंने आपको पहले बताया 24 अगस्त को ओपन होगा 26 अगस्त को जो है बिडिंग क्लोज हो जाएगी एक सेप्तंबर को इसका जो अलोट्मेंट होगा और इसू आने से पहले जो से रोल्डिंग है वो पिर्मोटर के पास 100% है लेकिन जैसे मैंने आपको बताया 33% जो वो सेल कर रहे हैं तो इसके बाद जो IPO के बाद से रोल्डिंग रजाएगा वो रजाएगा 67% यानि 60% की होल्डिंग जो है पिर्मोटर के पास अभी भी बागी है ठीक है तो यह जानकर इसी दोनों IPO पर एक तो ओलेडी क्लोज हो चुका है जिसकी की लिस्टिंग आपको नेक्स्ट वीक होते हो दिखाई देगी और दूसरा IPO नेक्स्ट वीक ओपन होते हो दिखाई देगा तो आपको यदि जानकर पसंद आईए IPO में इन्वेस्टिंग आप करते हो दिख तो कमेंट करके बताईए यदि आपको IPO से रिलेटिड ज्यादा वीडियो जोट चींगे वैसे तो मेरा objective रहता है कि मैं आपको basic rules of investment यानि कि basic जो आपका financial सुदारने की चीज़े होती है जो आपका financial management है उसको ठीक करने पर मैं वीडियो बनाता हूँ लेक अच्छे वैलिशन्स पर अवलेवल होंगे यदि आप चाहते हो ऐसे वीडियो में बनाऊं तो वह भी मैं आपके साथ बनाकर सेयर करूँगा यदि आप कमेंट करोगे तो thank you so much इवरी वीडियो अच्छे लगी तो लाइक कीजी चैनल को सुब्राइब कीजिए thank you so much जैंज आपके साथ!